हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये ghatna chakra 2023 का रिवीजन सीरीज है। इस सीरीज में हम लोग सबसे पहले सामान्य विज्ञान को लेकर चल रहे हैं। सामान्य विज्ञान में भौतिकी विज्ञान के बारे में DISCUSS कर रहे हैं। आज का जो टॉपिक है वह है मापक यंत्र एवं पैमाने। सबसे पहले इसके बारे में DISCUSS करेंगे, इसके बाद इस पर आधारित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को भी एनालिसिस करेंगे। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो सबसे पहले विभिन्न वैज्ञानिक उपकरण और उनके अनुप्रयोग के बारे में DISCUSS करेंगे। जैसे पहला है अल्टीमीटर। अल्टीमीटर का प्रयोग ऊंचाई मापने या ये ऊंचाई मापक यंत्र है और मुख्यतः विमानों में इसका प्रयोग होता है। एमीटर ये विद्युत धारा मापक यंत्र है। एमीटर क्या है? विद्युत धारा मापक यंत्र है। एनीमोमीटर ये वायु वेग मापी है, वायु के वेग को मापता है। एंटीनोमीटर ये सौर विकिरण मापक है। एटमोमीटर ये वाष्पीकरण मापक है। ऑडियोमीटर ये ध्वनि की तीव्रता को मापता है या ध्वनि की तीव्रता मापी ये यंत्र है। बैरोग्राफ वायुमंडलीय दाब का निरंतर माप करने वाला ये यंत्र है। इसके बाद अगर बात करें तो बैरोमीटर है। बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब मापी यंत्र है। बोलोमीटर उष्मीय या विद्युत चुंबकीय विकिरण संसूचक यंत्र है। कैलिपर्स वस्तुओं के आंतरिक और बाह्य व्यास को मापने वाला ये यंत्र है। कैलोरीमीटर पदार्थ के द्वारा देखिए पदार्थ के द्वारा अवशोषित या मुक्त की गई ऊष्मा की मात्रा को मापने वाला ये यंत्र है। कार्डियोग्राफ ये हृदय गति को रिकॉर्ड करने वाला एक उपकरण है। और क्रोनोमीटर ये समय का पूर्ण परिशुद्धता के साथ मापन करने वाली घड़ी, जिसका प्रयोग मुख्यतः नाविकों के द्वारा जो है समुद्र में किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है क्लोरीमीटर। क्लोरीमीटर रंगों की तीव्रता के मापन के द्वारा पदार्थों की सांद्रता का पता लगाने में प्रयोग किए जाने वाला एक उपकरण है। कैथेटोमीटर ये ऊर्ध्वाधर दूरी या ऊंचाई मापक यंत्र है। क्रायोमीटर यह एक प्रकार का थर्मामीटर जिसका प्रयोग अति निम्न ताप को मापने के लिए किया जाता है, याद रखिएगा। इसके बाद है साइक्लोट्रॉन, यह एक प्रकार का कण त्वरक जो आवेशित कणों की गति को बढ़ाने में प्रयुक्त होता है। क्रेस्कोग्राफ ये पौधों की वृद्धि को मापने वाला उपकरण है। डिलाइटोमीटर पदार्थों के आयतन में होने वाले परिवर्तनों को मापने वाला यह उपकरण है।
डीप सर्किल, इस यंत्र के मदद से किसी स्थान के नति कोण का मान ज्ञात किया जाता है। डायनेमो, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला ये उपकरण है। डायनेमो क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। डायनेमोमीटर क्या है? डायनेमो और डायनेमोमीटर ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं, इसको ध्यान में रखिएगा। डायनेमोमीटर बल, बल आघूर्ण या शक्ति को मापने वाला ये उपकरण है। इलेक्ट्रोइनसेफेलोग्राफ ईईजी, ये क्या है? बहुत बार ये प्रश्न पूछा गया। इलेक्ट्रोइनसेफेलोग्राफ जो है ये मस्तिष्क की विद्युतीय गतिविधियों को मापता है। इलेक्ट्रोमीटर ये विद्युत आवेश या विद्युत विभवांतर का मापन करने वाला उपकरण है। इलेक्ट्रोस्कोप किसी निकाय में विद्युत आवेश की उपस्थिति का पता लगाता है। इवेपो, जो इवेपोरीमीटर जो है, इवेपोरीमीटर ये वायुमंडल में जस, जल के वाष्पीकरण की दर को मापता है। वायुमंडल में जल की जो वाष्पीकरण की दर है इसको मापने के लिए जिस उपकरण का प्रयोग किया जाता है वह है इवेपोरीमीटर। एंडोस्कोप ये शरीर के आंतरिक अंगों का निरीक्षण करने वाला यंत्र है। फैदोमीटर ये सागर की गहराई मापने की जो है एक डिवाइस है या युक्ति है। फ्लक्स मीटर अगर देखें तो ये चुंबकीय प्रवाह मापक यंत्र है। गैल्वेनोमीटर विद्युत धारा मापी यंत्र है। ग्रेविमीटर गुरुत्वीय त्वरण मापक ये यंत्र है और जायरोस्कोप ये कोणीय वेग मापक यंत्र है। इसके बाद हाइड्रोमीटर के बारे में अगर बात करें तो ये द्रवों तथा जलों के तुलनात्मक घनत्व का मापन करने वाला यंत्र है। हाइग्रोमीटर वायुमंडल की सापेक्षिक आर्द्रता का ये मापन करता है। हाइड्रोफोन अंतर्जलीय ध्वनि को रिकॉर्ड करने वाला ये एक उपकरण है। हाइग्रोस्कोप वातावरण में उपस्थित आर्द्रता के परिवर्तन को ये इंडिकेट करता है। हिप्सोमीटर दी गई ऊंचाई पर जल के क्वथनांक को ज्ञात करके ऊंचाई का ये मापन करने वाला उपकरण है। काइमोग्राफ क्या है? तो काइमोग्राफ विभिन्न शारीरिक गतिविधियों जैसे रक्तचाप, मांसपेशियों का संकुचन आदि के परिवर्तनों का ग्राफ में ये रेखांकन करने वाला उपकरण है। लैक्टोमीटर दूध की गुणवत्ता का पता लगाता है, ठीक है। लक्समीटर ये प्रकाश की तीव्रता को नापता है। लिसीमीटर ये वास्तविक उस जो कह सकते हैं कि वास्तविक वास्तु उत्सर्जन मापक यंत्र है लिसीमीटर। मैग्नेटोमीटर क्या है? मैग्नेटोमीटर किसी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता और दिशा का मापन करने वाला ये एक यंत्र है। मैनोमीटर द्रवों या गैसों के दाब का मापन करने वाला एक यंत्र है, उपकरण है। माइक्रोफोन यह यंत्र ध्वनि तरंगों को विद्युत स्पंदों में परिवर्तित करता है।
माइक्रोटोम, माइक्रोटोम एक ऐसा यंत्र है जो अणुवीक्षणीय निरीक्षण के लिए किसी वस्तु को छोटे-छोटे भागों में विभाजित कर देता है। यह एक ऐसा यंत्र है जिसके कह सकते हैं कि अणुवीक्षणीय निरीक्षण, अणु के निरीक्षण के लिए छोटे-छोटे टुकड़ों में इसे विभाजित कर देता है। नेफोस्कोप, ये बादलों की ऊंचाई, वेग और गति की दिशा को मापन करने वाला यंत्र है। ओडोमीटर क्या है? किसी वाहन के द्वारा तय की गई दूरी को मापने वाला ये उपकरण है ओडोमीटर, जिसे आप कहते हैं जो बाइक या जो वाहन होते हैं उसमें जो मीटर लगा होता है, जैसे आप पता करते हैं कि कितने स्पीड से चल रहा है, ये सभी क्या है, ये दूरी तय करने वाले उपकरण है वाहन के द्वारा। ओडोमीटर का जो है जो प्रयोग होता है ज्यादातर वाहनों में किया जाता है। इसके बाद है पेरिस्कोप। पेरिस्कोप क्या है? तो याद रखिएगा, ओट या आवरण में रहते हुए प्रेक्षक को अपने आसपास के वस्तुओं को देखने में समर्थ बनाने वाला ये उपकरण है। इस ऑप्टिकल यंत्र के द्वारा ऐसे वस्तुओं को भी देखा जा सकता है जो डायरेक्ट लाइन ऑफ साइट में नहीं है, यानी जो प्रत्यक्ष दृष्टिकोण से देखा नहीं जाता है। इसके द्वारा जलमग्न अवस्था में पनडुब्बी से पानी की सतह का अवलोकन भी किया जा सकता है। फोनोग्राफ क्या है? तो ध्वनि की यांत्रिक रिकॉर्डिंग और पुनरुत्पादन करने वाला यह उपकरण है। फोटोमीटर यह प्रकाश तीव्रता मापक यंत्र है। पोटेंशियोमीटर ये किसी सेल के ईएमएफ का जो है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स का मापन करने वाला ये उपकरण है। पिक्नोमीटर द्रवों के विशिष्ट गुरुत्व का मापन करने वाला ये यंत्र है। इसके बाद पाइरहीलियोमीटर, पाइरहीलियोमीटर सौर विकिरण का मापन करने वाला ये एक यंत्र है। पायरोमीटर उच्च तापमान के मापन में प्रयुक्त होने वाला ये उपकरण है। साइक्रोमीटर सापेक्षिक आर्द्रता का मापन करने वाला उपकरण है। और रेन गेज वर्षण यानी वर्षा, बर्फ, ओला इत्यादि की मात्रा का मापन करने वाला एक डिवाइस है। इसे यूडोमीटर, प्लूवियोमीटर या ओम्ब्रोमीटर भी कहते हैं। इसके बाद है रेडियोमीटर, विकिरण के द्वारा प्राप्त ऊर्जा मापने का ये यंत्र है। रिफ्रैक्टोमीटर, रिफ्रैक्टोमीटर जो है ये अपवर्तनांक का मापन करने वाला यंत्र है। सैलिनोमीटर किसी विलयन की लवणता का मापन करने वाला ये यंत्र है या उपकरण है। और इसके बाद सोलेरीमीटर जो है सौर विकिरण की तीव्रता का मापक यंत्र है। सैक्रीमीटर किसी शर्करा युक्त विलयन की सांद्रता का मापन करने वाला उपकरण है।
सेक्सटेंट दो वस्तुओं के बीच की कोणीय कोणीय दूरी का यह मापन करने वाला उपकरण है और इसका उपयोग खगोलीय पिंडों की ऊंचाई का पता लगाने में या पता लगाने के लिए किया जाता है, याद रखिएगा। इसके बाद है एस्फिग्नोमैनोमीटर, यह रक्तचाप का मापन करने वाला उपकरण है। इसके बाद है स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप जो है ये हृदय गति सुनने में प्रयुक्त यंत्र है। स्पीडोमीटर किसी वाहन की गति को प्रदर्शित करने वाला उपकरण है और टैकोमीटर वस्तुओं जैसे इंजन या सॉफ्ट आदि की घूर्णन गति का माप करने वाला उपकरण है। इसका प्रयोग व्यापक रूप से ऑटोमोबाइल, विमान आदि में किया जाता है। विस्कोमीटर किसी तरल की श्यानता का मापन करने वाला ये यंत्र है और विंड वेन ये पवन की दिशा मापने वाला यंत्र है। देखिए इस पर आधारित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए, जैसे पहला पूछा गया प्रश्न है, ये जो हम लोगों ने एक पेज पर जो भी डिस्कशन किया है, जैसे जो वैज्ञानिक उपकरण और उनका जो अनुप्रयोग है, मतलब इस पेज से करीब करीब जो है 50 से 60 क्वेश्चन पूछा गया है और इसे अनेकों क्वेश्चन भी बनाया जा सकता है। जैसे पहला प्रश्न पूछा गया कि सोनार निम्नलिखित के द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। सोनार जो है, सोनार यानी साउंड नेविगेशन एंड जो रेजिंग है, इसका प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? तो नौ संचालकों के द्वारा किया जाता है। सोनार के सहायता से जो है महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति को जानने के लिए उच्च आवृत्ति की पराश्रव्य तरंगों को महासागर के गहराई में भेजा जाता है। ये तरंगे जो होते हैं क्या करते हैं, उस वस्तु से टकराकर प्रतिध्वनि के रूप में वापस लौट आते हैं, जिनकी सहायता से महासागर में डूबी हुई वस्तु की वास्तविक स्थिति की जानकारी हमें प्राप्त हो जाती है। तो सोनार निम्नलिखित के द्वारा प्रयोग में लाया जाता है, किसके द्वारा? तो नौ संचालकों के द्वारा। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। सेकंड प्रश्न है, महासागर में डूबी हुई वस्तु की स्थिति जानने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? वही प्रश्न है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा sonar, D option. Sonar, sonar जो है, सोनार में हम उपयोग करते हैं किस ध्वनि तरंगों को जो है उपयोग करते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रश्रव, मतलब कि जो सोनार होता है, सोनार में हम जिसका उपयोग करते हैं वो होता है पराश्रव्य तरंग। पराश्रव्य तरंगों का सोनार में जो है प्रयोग किया जाता है। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या फोर में पूछा गया है कि ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला जो यंत्र है वह कौन सा यंत्र है? ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला जो यंत्र है वह यंत्र है, बताइए, ऑडियोमीटर, ऑडियोमीटर के द्वारा ध्वनि की तीव्रता का मापन किया जाता है, जबकि एनीमोमीटर के द्वारा वायु के वेग की मापन की जाती है। क्रोनोमीटर एक ऐसा उपकरण है जो तापमान, आर्द्रता और वायु दाब आदि में परिवर्तन होने के बावजूद भी समय का पूर्ण परिशुद्धता के साथ मापन करता है। ऑडियोफोन दोष युक्त श्रवण शक्ति में सुधार लाने के लिए प्रयोग किए जाने वाला उपकरण है। फाइव नंबर है, एनीमोमीटर से निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है? एनीमोमीटर, बताइए एनीमोमीटर में या एनीमोमीटर से निम्नलिखित में किसका जो है मापन किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा पवन वेग। एनीमोमीटर का प्रयोग पवन वेग के लिए किया जाता है। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। सिक्स नंबर है, वायु की गति निम्नलिखित के द्वारा नापी जाती है। वायु की गति निम्नलिखित के द्वारा नापी जाती है, याद रखिएगा सही जवाब हो जाएगा एनीमोमीटर। देखिए एनीमोमीटर के द्वारा वायु के वेग की मापन की जाती है। वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए बैरोमीटर का उपयोग करते हैं और हाइड्रोमीटर से द्रव या जल के घनत्व का जो है मापन करते हैं। सेवन नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? देखिए यहां पर जो दिया गया जैसे एनीमोमीटर का संबंध वायु की चाल से है, सुमेलित है। पायरोमीटर उच्च ताप और अमीटर विद्युत धारा, ये सभी सुमेलित है। लेकिन टाइकियोमीटर जो दिया गया, टाइकियोमीटर का संबंध जो है दबांतर से दिया गया, जो कि सही सुमेलित नहीं है। टाइकियोमीटर एक प्रकार का सर्वेक्षण उपकरण है जिसे बात करें तो क्षैतिज दूरियों, लंबवत उन्नयनों और दिशाओं के त्वरित मापन के लिए डिजाइन किया गया है। ठीक है, और अन्य विकल्पों के जो युग में है ये सभी सही है। इसके बाद अगर बात करें तो नेक्स्ट है एट नंबर प्रश्न, विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण से नापी जाती है? विद्युत धारा निम्न से जो है किस उपकरण से नापी जाती है? तो विद्युत धारा को मापने के लिए जिस उपकरण का प्रयोग करते हैं वह है एमीटर। एमीटर विद्युत धारा मापक यंत्र है। पोटेंशियोमीटर किसी सेल के ईएमएफ का मापन करने वाला एक यंत्र है। नाइन नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है बताइए। तो जो सही सुमेलित नहीं है वह है गैल्वेनोमीटर विद्युत प्रतिरोध। गैल्वेनोमीटर का संबंध विद्युत प्रतिरोध के साथ दिया गया, जो कि सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, गैल्वेनोमीटर जो है एक क्या है, एक सेंसिटिव डिवाइस है, संवेदनशील उपकरण है जो किसी विद्युत सर्किट में अति सूक्ष्म या अति अल्प विद्युत धारा की उपस्थिति का पता लगाता है। प्रश्न संख्या दस, पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? तो याद रखिएगा सही जवाब है उच्च ताप के। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है।
पायरोमीटर या पूर्ण विकिरण उतापमापी टोटल जो रेडिएशन जो पायरोमीटर होता है, इसके सहायता से अत्यधिक उच्च तापों की मापन की जाती है। यह तापमापी स्टीफेन के नियम पर आधारित है, जिसके अनुसार उच्च ताप पर किसी वस्तु से उत्सर्जित विकिरण की मात्रा इसके परम ताप के चतुर्थ घात के अनुक्रमानुपाती होती है। इसकी सहायता से दूर की वस्तुओं जैसे सूर्य आदि के ताप का मापन किया जाता है। इस तापमापी से लगभग 800 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे का ताप नहीं मापते, क्योंकि इससे कम ताप पर वस्तुएं उष्मीय विकिरण का उत्सर्जन नहीं करती है। ग्यारह नंबर है, निम्नलिखित संयंत्रों में से किसका उपयोग अत्यधिक उच्च ताप को मापने में किया जाता है? निम्नलिखित संयंत्रों में से किसका उपयोग अत्यधिक उच्च ताप को मापने में किया जाता है? इसका सही जवाब दीजिए, कमेंट करके बताइए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। इसका सही जवाब है पायरोमीटर, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए अगर बात करें तो 12 नंबर भी वही प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित तापमापियों में से किसे पायरोमीटर कहा जाता है? निम्नलिखित तापमापियों में से किसे पायरोमीटर कहा जाता है? तो सही जवाब है विकिरण तापमापी को, यानी बी ऑप्शन। इसके बाद प्रश्न संख्या तेरह में पूछा गया है कि वह थर्मामीटर जो 2000 डिग्री सेंटीग्रेड मापन के लिए उपयुक्त हो वह है। वह थर्मामीटर जो 2000 डिग्री सेंटीग्रेड मापन के लिए उपयुक्त हो वह है, बताइए। सही जवाब है पूर्ण विकिरण पायरोमीटर। पूर्ण विकिरण पायरोमीटर यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पूर्ण विकिरण पायरोमीटर के द्वारा अत्यधिक उच्च तापन का जो है मापन किया जाता है। यह मुख्यतः गतिशील वस्तुओं तथा उन सतहों के मापन के लिए प्रयुक्त होते हैं जिन तक पहुंचना या उन्हें स्पर्श करना संभव न हो। इसमें उष्मीय विकिरण के मापन के द्वारा तापमान का मापन किया जाता है। चौदह नंबर है, निम्नलिखित में से किसे 1500 डिग्री सेल्सियस से अधिक ताप मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? निम्नलिखित में से किसे 1500 डिग्री सेल्सियस से अधिक ताप मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा पायरोमीटर। 1500 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तापमान को मापने के लिए पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। और 15 नंबर है, ठीक है, पायरहीलियोमीटर का प्रयोग इनमें से किसके मापन के लिए किया जाता है? पायरहीलियोमीटर का प्रयोग निम्न में से किसे नापने के लिए किया जाता है? तो सोलर रेडिएशन को, सोलर सोलर रेडिएशन। सौर विकिरण को नापने के लिए दो प्रकार के उपकरण का प्रयोग किया जाता है, एक है पायरेनोमीटर और दूसरा है पायरहीलियोमीटर। सोलह नंबर है, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो गैसों के दाब का, गैसों के दाब को मापने के लिए मैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। सत्रह नंबर जो है सूची वन सूची टू के साथ आपको मिलान करना है, तो चलिए मिलान करते हैं। जैसे इसका जो उपकरण या जो यंत्र दिया गया है, जैसे जो एमीटर है, इसका जो संबंध है एमीटर का वो किससे है? एमीटर का संबंध धारा से है। एमीटर का संबंध धारा से है। हाइग्रोमीटर का संबंध सापेक्ष आर्द्रता से है और स्प्रिंग तुला का जो संबंध है, स्प्रिंग तुला, इसका संबंध भार से है और बैरोमीटर का संबंध दाब से है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, अगर बात करें तो ए मीटर से किसी विद्युत परिपथ में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का मापन किया जाता है। हाइग्रोमीटर से वायुमंडल की आपेक्षिक आर्द्रता को मापते हैं। स्प्रिंग तुला से किसी वस्तु के भार का मापन किया जाता है और बैरोमीटर से वायु दाब मापा जाता है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, वह बताइए। तो देखिए, अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा, इसमें जो सही सुमेलित है वो कौन कौन सा है? जैसे ऑडियोमीटर का संबंध वाहनों के पहियों के द्वारा तय की गई दूरी मापने के लिए किया जाता है, बिल्कुल सही है। ओंडोमीटर का जो संबंध है विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति मापने का यह एक यंत्र है, यह भी सही है। ऑडियोमीटर ध्वनि तीव्रता मापक युक्ति है, यह भी सही है। लेकिन जो ए मीटर दिया गया है विद्युत शक्ति मापक यंत्र है, यह बिल्कुल सही नहीं है। एमीटर विद्युत धारा के मापन के लिए प्रयुक्त उपकरण होता है, न कि विद्युत शक्ति के मापन के लिए। 19 नंबर है, वायुमंडलीय दाब को मापने में यंत्र का उपयोग किया जाता है। वायुमंडलीय दाब को मापने में किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो याद रखिएगा बैरोमीटर, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद अच्छा, इसमें एक दो पॉइंट दिया गया कि वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए बैरोमीटर का उपयोग करते हैं। बैरोमीटर में पारे का अचानक नीचे आ जाना, अगर बैरोमीटर में पारा अचानक नीचे आ, जा, आ जाता है तो इसका मतलब है तूफानी मौसम, तूफान आने की संभावना है, काफी प्रबल संभावना होती है अगर पारा अचानक बैरोमीटर में नीचे आ जाता है तो। प्रश्न संख्या 20 है, साधारण बैरोमीटर में कौन से द्रव का प्रयोग होता है? साधारण जो बैरोमीटर होते हैं इनमें से, इन बैरोमीटर में साधारण प्रकार के जो बैरोमीटर हैं इनमें किस प्रकार का लिक्विड का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए, बैरोमीटर या वायु दाब मापी एक यंत्र है जिसकी सहायता से वायुमंडल के दबाव को, प्रेशर को मापा जाता है और विभिन्न प्रकार के बैरोमीटर में जो है अलग-अलग मापक द्रव जैसे जल, पारा या हवा का प्रयोग किया जाता है। तो बैरोमीटर में पारे के प्रयोग का अधिक प्रचलन है। इसका सही जवाब हो जाएगा क्या, जो कि डाउटफुल है।
इसके बाद 21 है, दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात किया जा सकता है। दूध का जो आपेक्षिक घनत्व है वो ज्ञात किया जा सकता है किस यंत्र के माध्यम से, किस डिवाइस के माध्यम से। दूध की शुद्धता को मापने के मापने के लिए बताइए, या उसके आपेक्षिक घनत्व को मापा जाता है किससे? लैक्टोमीटर से। दूध का आपेक्षिक घनत्व या दूध की शुद्धता का मापन लैक्टोमीटर के सहायता से किया जाता है। और जो ब्यूटीरियोमीटर है, ये, ये इस यंत्र का उपयोग या उपकरण का उपयोग दूध या दुग्ध उत्पादों में वसा की माप, मात्रा को मापने के लिए किया जाता है। तो ब्यूटीरियोमीटर, ब्यूटीरियो जो मीटर है, दूध में या दुग्ध उत्पादों में जो वसा होता है, फैट होता है, इसको मापा जाता है। इसको मापने के लिए इस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। दूध के घनत्व को किसके द्वारा मापा जाता है? सही जवाब आपको पता है, इसका सही जवाब हो जाएगा लैक्टोमीटर। तेईस नंबर है, वायुमंडल की सापेक्ष आर्द्रता नापी जाती है किस उपकरण के माध्यम से? वायुमंडल की सापेक्ष आर्द्रता नापी जाती है हाइग्रोमीटर से। याद रखिएगा, हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर वह उपकरण होता है जिसके सहायता से वायुमंडल की सापेक्षिक आर्द्रता की मापन की जाती है। लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता, हाइड्रोमीटर से द्रव या जल का घनत्व और पोटेंशियोमीटर से विभवांतर को मापा जाता है। चौबीस नंबर है, हवा में आर्द्रता को नापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग में लाया जाता है? हवा में आर्द्रता को नापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा हाइग्रोमीटर। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, हाइग्रोमीटर याद रखिएगा। हवा की आर्द्रता को नापने के लिए हाइग्रोमीटर जो है प्रयुक्त होता है। स्पेक्ट्रोमीटर एक ऐसा यंत्र है जो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के एक विशिष्ट भाग के सापेक्ष प्रकाश के गुणों का मापन करता है। यूडियोमीटर एक प्रयोगशाला उपकरण है जो किसी भौतिक या रासायनिक परिवर्तन के फलस्वरूप किसी गैसीय मिश्रण के आयतन में होने वाला परिवर्तन को ये मापता है। हाइग्रोमीटर से नापा जाता है। हाइग्रोमीटर से किसको नापा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा वातावरणीय आर्द्रता को, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। छब्बीस नंबर है, आर्द्रता किस उपकरण से नापी जाती है? आर्द्रता किस उपकरण से जो है नापी जाती है? आपको मालूम है इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा हाइग्रोमीटर, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। हाइग्रोमीटर वायुमंडल की सापेक्षिक आर्द्रता को मापने वाला ये यंत्र है। हाइड्रोमीटर से द्रव या जल के तुलनात्मक घनत्व का मापन किया जाता है। आर्द्रता को मानांकित करने का उपकरण निम्न में से कौन सा है? तो वही क्वेश्चन है, वही जवाब होगा, हाइग्रोमीटर इसका सही जवाब है।
आर्द्रता को मानांकित करने का जो उपकरण है हाइग्रोमीटर है। पायरोमीटर उच्च ताप तथा हेप्सोमीटर ऊंचाई मापने का यंत्र है। थर्मोस्टेट किसी तंत्र के तापमान को नियमित बनाए रखने का एक उपकरण है। 28 नंबर है, रिंगेलमैन स्केल का प्रयोग निम्नलिखित में किस घनत्व मापन में होता है? रिंगेलमैन स्केल का प्रयोग निम्नलिखित के घनत्व मापन में होता है। किसके घनत्व मापन के लिए जो है रिंगेलमैन स्केल का प्रयोग किया जाता है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, धुआं। कैसे? रिंगेलमैन, याद रखिएगा, रिंगेलमैन स्केल का प्रयोग धुएं के घनत्व मापन में होता है और इसका विकास कृषि यांत्रिकीय, जो कृषि अभियांत्रिकी के क्षेत्र है, इसके फ्रेंच फ्रेंच प्रोफेसर मैक्स, याद मैक्सिमिलियन रिंग रिंगेलमैन के द्वारा किया गया था। रिंगेलमैन स्केल का प्रयोग धुआं के घनत्व मापने में होता है। इसका विकास कृषि अभियांत्रिकी के क्षेत्र के फ्रेंच फ्रेंच के ये प्रोफेसर थे, फ्रेंच प्रोफेसर मैक्सिमिलियन रिंगेलमैन के द्वारा किया गया। उनतीस नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? सही सुमेलित कौन सा है? तो थर्मोसिस्टर, थर्मोरेसिस्टर जो है इलेक्ट्रॉनिक थर्मोमीटर का जो संबंध है इससे है। तो थर्मो थर्मोरेसिस्टर का जो संबंध है इलेक्ट्रॉनिक थर्मोमीटर से है, बिल्कुल सही। देखिए थर्मोरेसिस्टर एक उपकरण है जो इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर के भांति ये कार्य करता है और यह उपकरण तापमान में परिवर्तन के साथ अपने प्रतिरोध को भी बदलता है। प्रश्न संख्या तीस है, इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ यानी ईईजी किसकी निगरानी के लिए उपयोग होता है? ईईजी का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार पूछा गया है। तो इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ जो है इसका प्रयोग मस्तिष्क के लिए होता है, ठीक है, मस्तिष्क, डी ऑप्शन। देखिए इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ एक परीक्षण है, इसका उपयोग मस्तिष्क की विद्युतीय गतिविधि से संबंधित समस्याओं का पता लगाने के लिए किया जाता है। 31 में आपको सूची वन सूची टू के साथ मिलान करना है। तो देखिए अगर बात करें इसका जो मिलान करिएगा तो सही जवाब हो जाएगा जो स्टेथोस्कोप है, इसका जो संबंध है स्टेथोस्कोप का हृदय की ध्वनि सुनने के लिए इस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। और एस्फिग्नोमैनोमीटर कुछ ही सेकंड पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था, इसका सही जवाब हो जाएगा रक्तचाप मापने के लिए एस्फिग्नोमैनोमीटर का प्रयोग होता है। कैरोटोमीटर कैरेटोमीटर जो है इसका प्रयोग किसके लिए होता है? तो सोना की शुद्धता का पता लगाने के लिए। आपने सुना भी होगा 22 कैरेट, 24 कैरेट, 20 कैरेट, इस तरह से सोना होता है। सोना की जो कैरेट होता है 22 कैरेट यानी सोना की शुद्धता को ये दिखाता है। और लक्स मीटर जो होता है ये क्या है? प्रकाश की तीव्रता मापने का ये एक उपकरण है। यानी इसका सही जो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, अच्छा इसमें दो तीन पॉइंट दिया गया कि स्टेथोस्कोप के सहायता से हृदय की धड़कन को सुन सकते हैं, एस्फिग्नोमैनोमीटर से ब्लड प्रेशर मापते हैं, कैरेटोमीटर से सोना की शुद्धता को मापते हैं और लक्स मीटर का प्रयोग प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है। 32 है, रक्त दाब, जो रक्त दाब है इसके नापने का जो यंत्र है वो क्या है? रक्त दाब यानी ब्लड प्रेशर मापते हैं किसके माध्यम से? तो देखिए जो रक्त दाब नापने के जो यंत्र है उसका नाम है एस्फिग्नोमैनोमीटर, याद रखिएगा। 33 नंबर है, प्रकाश की तीव्रता नापने के लिए जिस उपकरण का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? प्रकाश की तीव्रता को नापने के लिए जिस उपकरण का प्रयोग करते हैं उसका नाम है लक्स मीटर, सी ऑप्शन। देखिए प्रकाश की तीव्रता को नापने का जो उपकरण है वो लक्स मीटर है, जबकि क्लोरीमीटर एक प्रकाश सुग्राही उपकरण है जो किसी पदार्थ के द्वारा अवशोषित किए जाने वाले रंग को मापता है। 34 नंबर, रडार उपयोग में आता है, रडार उपयोग में आता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा जो रडार है किसके उपयोग में आता है? रेडियो तरंगों के द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में। ठीक है, जो रडार है रेडियो डिटेक्शन एंड रेजिंग जो है यह वस्तुओं का पता लगाता है पूर्ण रूप से और यह सूक्ष्म तरंगों का उपयोग करता है। ठीक है, इसके द्वारा रेडियो तरंगों के माध्यम से दूर की वस्तु की स्थिति, ऊंचाई, दिशा और गति का ज्ञान होता है। 35 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सी राशि जो है रिक्टर पैमाने पर मापी जाती है? वह कौन सी राशि है जो रिक्टर पैमाने पर मापी जाती है? वह है आपका भूकंप की तीव्रता। भूकंप की तीव्रता को रिक्टर के माध्यम से जो है मापते हैं। ठीक है, और इसके बारे में DISCUSS कर लेते हैं। रिक्टर स्केल भूकंप के परिणाम को मापने का एक पैमाना है। यह एक लॉगरिथमिक स्केल है जिसमें 9 भागों में बराबर बांटा या बटा पैमाना होता है, बांटा जाता है, नौ बार नौ बराबर भागों में इसे बांटा जाता है। रिक्टर स्केल में प्रत्येक आगे की जो संख्या होती है अपने ठीक पीछे वाली संख्या से ये 10 गुने आयाम को बताती है।
1970 के दशक से ही भूकंपों के परिणाम का आकलन रिक्टर स्केल के स्थान पर जो है मोमेंट मैग्नीट्यूड स्केल प्रयुक्त हो रही है। बहुधा प्रेस एवं मीडिया जगत के द्वारा इसे जो है रिक्टर स्केल ही या रिक्टर स्केल के नाम से ही जो है जाना जाता है। विभिन्न परीक्षा संस्थानों के द्वारा भूकंप मापन संबंधी प्रश्नों के परिणाम के स्थान पर तीव्रता शब्द का ही प्रयोग किया जाता है। और ध्यान रखिएगा, भूकंप की तीव्रता को मर्केली स्केल पर निर्धारित किया जाता है और परिणाम को सिस्मोग्राफ के माध्यम से रिक्टर स्केल या मोमेंट मैग्नीट्यूड स्केल पर, ठीक है। परीक्षा प्रश्नों में भूकंप की तीव्रता से आशय जो होता है सामान्यतः भूकंप की शक्ति से, पावर से है। विकल्पों में मर्केली स्केल न होने के कारण रिक्टर स्केल ही इसका स्वीकार्य उत्तर होगा, सही जवाब हो जाएगा। छत्तीस नंबर है, भूकंप की तीव्रता मापन किया जाता है। भूकंप की तीव्रता का मापन किस यंत्र के माध्यम से किया जाता है? तो रिक्टर पैमाने पर। रिक्टर पैमाना मापने के लिए प्रयोग होता है। रिक्टर पैमाना किसको मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो याद रखिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा भूकंपीय लहरों का आयाम, सी ऑप्शन। अड़तीस नंबर है, कौन सा सुमेलित नहीं है? कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा रिक्टर पैमाना का जो संबंध आर्द्रता से दिया गया है बिल्कुल सही सुमेलित नहीं है। कुछ ही सेकंड पहले हम लोगों ने इसके बारे में DISCUSS किया था। रिक्टर पैमाना आर्द्रता नहीं बल्कि भूकंप के मापन के लिए प्रयुक्त होता है। इसके बाद 39, निम्नलिखित में भूकंप मापी यंत्र कौन सा है? बताइए, भूकंप मापी यंत्र कौन सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ भूकंपीय तरंगों के डिटेक्शन और मापन के लिए प्रयुक्त होता है। केस्कोग्राफ पौधों में वृद्धि को ये मापता है और इसका आविष्कार भारतीय वैज्ञानिक जगदीश सॉरी भारतीय वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बोस ने 1900 में किया था। और रेन गेज ये वर्षा मापी यंत्र है। गीगर काउंटर एक प्रकार का कण अनुवेदक है जो अ, अ, मतलब कि कह सकते हैं कि यह, यह जो है अ, जो पार्टिकल डिटेक्टर है ये आयनित विकिरण को मापता है। 40 नंबर है, निम्नलिखित में से किस यंत्र का भूकंप तरंगों के मापन के लिए प्रयोग किया जाता है? किस यंत्र का भूकंप तरंगों के मापन के लिए जो है आ, मतलब कि प्रयोग किया जाता है? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए? इसका सही जवाब हो जाएगा सिस्मोग्राफ, बी ऑप्शन। 41 है, निम्नलिखित युक्तियों में से किसके द्वारा भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है? निम्नलिखित युक्तियों में से किसके द्वारा भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है? तो सिस्मोग्राफ के द्वारा। सेम क्वेश्चन सेम जवाब।
सिस, सिस्मोग्राफ क्या रिकॉर्ड करता है? आपको मालूम है सिस्मोग्राफ जो रिकॉर्ड करता है वो भूचाल को, ठीक है, यानी भूकंप की तीव्रता को। 43 है, आपको सुमेलित करना है। चलिए मिलान करते हैं, इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा, जैसे भूकंप का जो संबंध है, बताइए भूकंप का जो संबंध है वो किससे है? तो भूकंप का जो संबंध है सिस्मोग्राफ से है। ऊंचाई, ऊंचाई को किससे मापते हैं? ऊंचाई का जो संबंध है अल्टीमीटर से है। विद्युत धारा का जो संबंध है एमीटर से, और प्रतिरोध का ओम। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं और इसको दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। अल्टीमीटर नामक यंत्र से समुद्र तल से विमानों की ऊंचाई मापी जाती है। एमीटर के द्वारा विद्युत धारा का मापन किया जाता है। सिस्मोग्राफ के द्वारा भूकंप को मापा जाता है और प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। 44 नंबर में भी आपको जो सुमेलित करना है, ठीक है। चलिए मिलान करते हैं और इसका जो सही जवाब हो जाएगा, जैसे फैदोमीटर, फैदोमीटर का जो संबंध है किससे है? तो फैदोमीटर जो है समुद्र की गहराई को मापता है। बैरोमीटर बताइए वायुमंडलीय दाब। अल्टीमीटर जो है या हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर का जो संबंध है वो किससे है? हाइग्रोमीटर का जो संबंध है वो है आपका आयुमंड-, वायुमंडलीय आर्द्रता से और अल्टीमीटर से, आ, मतलब अल्टीमीटर के माध्यम से ऊंचाई को जो है मापा जाता है, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। फैदोमीटर नामक यंत्र से समुद्र की गहराई को मापते हैं, बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब को, हाइग्रोमीटर से वायुमंडलीय आर्द्रता और अल्टीमीटर से समुद्र तल से विमानों की ऊंचाई मापते हैं। 45 नंबर है, फैदोमीटर का उपयोग किसे नापने में किया जाता है? फैदोमीटर का उपयोग किसे नापने में किया जाता है? तो समुद्र की गहराई को। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। सूची वन सूची टू के साथ मिलान करते हैं। और देखिए एनीमोमीटर का संबंध किससे है? एनीमोमीटर का संबंध वायु वेग से है। सिस्मोग्राफ का जो संबंध है वो भूकंप से है। बैरोग्राफ का संबंध वायुमंडलीय दाब से है और हाइग्रोमीटर का संबंध आर्द्रता से है। यानी इसका सही जो ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन क्या होगा? डी में दिया गया है। दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं ताकि आपको याद हो जाए। एनीमोमीटर का संबंध वायु वेग से है, सिस्मोग्राफ से भूकंप के तीव्रता को, बैरोग्राफ से वायुमंडलीय दाब को, हाइग्रोमीटर से आर्द्रता को मापते हैं। 47 निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इसका सही जवाब क्या होगा?
तो आपको मालूम है सिस्मो जो मीटर दिया गया पृष्ठ तल की वक्रता को संबंधित मतलब कि दर्शा रहा है। तो सिस्मोमीटर जो है पृष्ठ तल की वक्रता को दर्शाता नहीं है, बल्कि सिस्मोमीटर जो यंत्र है ये भूकंप का मापन करता है और कार्बोरेटर के द्वारा इंजन में हवा को पेट्रोल वाष्प के साथ अवशोषित किया जाता है। कार्डियोग्राफ नामक यंत्र का उपयोग हृदय के हृदय की जो हृदय होता है, हृदय की धड़कनों को चित्रित करने में किया जाता है। और मैनोमीटर दाब का मापक, मैनोमीटर जो है ये दाब का मापक यंत्र है, दाब मापक, दाब को मापता है। निम्नलिखित में से किसके मापन में फोनोमीटर का उपयोग किया जाता है? फोनोमीटर, तो फोनोमीटर का उपयोग बताइए। फोनोमीटर का प्रयोग ध्वनि की तीव्रता और स्पंदन आवृत्ति के मापन में होता है। तो ऑप्शन में जो मतलब कि जो ऑप्शन होना चाहिए वो सही नहीं है, मतलब कि डाउटफुल है, याद रखिएगा। 49 है, झूठ का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? अगर झूठ का पता लगाना हो तो किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो होता है पोलियोग्राफ। पोलियोग्राफ के माध्यम से झूठ का पता लगाया जाता है कि कौन व्यक्ति झूठ बोलता है कौन नहीं। इसके बाद अगर बात करें तो देखिए पोलीग्राफ जो है झूठ का पता लगाने वाला ये ये डिवाइस होता है। पायरोमीटर ये ऊंच ताप मापने का यंत्र है। गायरोस्कोप ये मतलब कि आ, कह सकते हैं कि घूमती हुई वस्तुओं की गति को मापता है। और काइमोग्राफ ये शरीर की क्रियाओं को ग्राफ के द्वारा निरूपित करने वाला यंत्र होता है, जैसे रक्तचाप, हृदय की धड़कन आदि को। 50 नंबर है, एलिवेशन या ऊर्ध्वाधर तल एवं क्षैतिज तल में कोणीय दूरी को मापने में प्रयुक्त होने वाला जो यंत्र है वो कौन सा है? तो थियोडोलाइट, डी ऑप्शन। क्षैतिज तल एवं ऊर्ध्वाधर तल में कोणीय दूरी को मापने के लिए थियोडोलाइट का प्रयोग किया जाता है। और इसी के साथ आज का जो सेशन है वो समाप्त होता है। नेक्स्ट सेशन में यांत्रिकी के बारे में हम लोग DISCUSS करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं।